नमस्ते बच्चों, आज हम आठवीं कक्षा के इकाई पाँच का दूसरा पाठ देखेंगे। यह एक साक्षात्कार है। साक्षात्कार यानी इंटरव्यू। यह पाठ का नाम खूबसूरत अनुभूति है एवरेस्ट। यह पाठ भाग में संतोष यादव से मनीष कुमार सिन्हा की बातचीत है। संतोष यादव भारत की एक पर्वतारोही है। पर्वतारोही मतलब माउंटेनियर। आप माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली विश्व की प्रथम महिला है। पहले आपने मई उन्नीस सौ बानवे में, उसके बाद मई उन्नीस सौ तिरानबे में एवरेस्ट पर चढ़ाई करने में सफलता प्राप्त की। आपका जन्म जनवरी उन्नीस सौ उनहत्तर में हरियाणा के रेवाड़ी जिला में हुआ था। आपने महारानी कॉलेज जयपुर से शिक्षा प्राप्त की। 2000 में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। चलो बच्चों, अब हम पाठ भाग देखते हैं। पाठ का नाम है खूबसूरत अनुभूति है एवरेस्ट। यह साक्षात्कार में मनीष कुमार संतोष यादव से उनका बचपन, पढ़ाई लिखाई, हिमालय पर चढ़ने की प्रेरणा, माउंट एवरेस्ट चढ़ने की अनुभूति आदि के बारे में पूछा है। उन प्रश्नों के उत्तर के रूप में संतोष यादव के जीवन की रूपरेखा तैयार की गई है। अपने बचपन के बारे में संतोष जी कहती है कि वह बहुत शरारती थी, फिर अचानक शांत हो गई। पिताजी आर्मी में होने के कारण उनका बचपन दादी के साथ भी था। दादी के घर में उन्हें खूब प्यार मिलता था। स्कूली शिक्षा गांव के स्कूल में हुई थी। स्कूल में बैठने के लिए घर से बोरी ले जाना पड़ता था। आठवीं तक कस्बे की स्कूल की शिक्षा के बाद वे दिल्ली आ गई। चौदह वर्ष की उम्र में शादी से बचने के लिए उन्हें माँ बाप से दूर हॉस्टल में रहकर पढ़ाई करनी पड़ी। संतोष जी बचपन से ही बहुत जिज्ञासु थी। कॉलेज की पढ़ाई के दौरान एक बार हिमालय देखने का मौका मिला तो बर्फ से ढके पहाड़ों पर चढ़ने की जिज्ञासा बढ़ी। घर वालों ने पहले मना किया था, किंतु संतोष जी की जिद के आगे आखिर उनको अनुमति देनी पड़ी। संतोष जी कहती है कि माउंट एवरेस्ट की टॉप पर पहुंची तो उन्हें लगा जैसे वे भावात्मक रूप से शून्य हो गई हो, यानी न किसी प्रकार की खुशी और ना ही किसी प्रकार का गम। संतोष जी के अनुसार एक सफल पर्वतारोही के लिए ज़रूरी है कि वह संतुलित दिमाग वाला और संयम वाला हो। अपने लक्ष्य के बारे में उनका कहना है, कि सभी के चेहरे पर खुशी दिखे और धरती स्वर्ग कहलाए। धन्यवाद।